इन planton को आप नर्सरी से यदि एक बार लेके आते हैं तो आपको बार बार इन planton को नर्सरी से लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बहुत सारे plant आपके garden में बन जाएंगे। यदि एक बार इनको नर्सरी से भी नहीं लाते तो किसी से आप कटिंग मांगते हैं या किसी रिलेटिव से लेते हैं तो आप इनको अपने garden में जो परमानेंट बना सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, बिना स्वीप किए हुए कौन-कौन से plant है मैं वो आपको बताऊंगी। Hello friend, good evening all of you. आप सभी कैसे हैं? I hope सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। तो आज मैं बताती हूँ आपको कौन-कौन से plant है जिनको आप लगाते हैं तो आपको plant खरीदने की दोबारा से ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उससे पहले मैंने जो ये शिमला मिर्च सब्जी में से काट के रखी थी, जो ख़राब जो हमने डस्टबिन में डालनी थी, तो मैं डस्टबिन में कोई भी जो है किचन वेस्ट से निकलता है उसको नहीं डालती। उसके लिए मैं एक टोकरी में जो सब कुछ इकट्ठा करके रख लेती हूँ, उसको मैं अपने पोट में ही खाद के लिए यूज़ करती हूँ। वो भी मैं आपको बताऊंगी कैसे करती हूँ। तो ये देखिए, फर्स्ट हमारा plant है जो डेविल बैकबोन plant है, और ये plant है जो बिल्कुल इसकी पत्तियां है हमेशा पूरा साल है जो हरी भरी रहती हैं। थोड़े दिनों के लिए इसकी पत्तियां सर्दियों में सूख जाती हैं, ये पत्तियां हट जाती हैं। उसके बाद ये पूरा पर मंथ है जो पूरा बारह महीने तक इसकी पत्तियां हैं हरी भरी ग्रीन रहती हैं। तो इस plant को आप अपने garden में ज़रूर ऐड करें। इस plant को आप है cutting से easily लगा सकते हैं। छोटी सी cutting आप कट करके पानी में डाल दें तो एक हफ्ते के अंदर इसमें रूटें बन जाती हैं। तो ये देखिए, मेरे पास बहुत सारे plant बने हुए हैं और वो भी बिल्कुल free में ही मैंने इनको बनाया है। मैं नर्सरी से भी इसे नहीं लेके आई थी। यदि आपके आसपास किसी ने लगाया है या ये रोड साइड भी आपको ये plant मिल जाएगा तो आप इसको cutting से easily है लगा सकते हैं। यदि नर्सरी में से लाते हैं तो आपको थोड़ा कॉस्टली मिलता है, बट इसको आप है जो ला के लगाते हैं तो आपको जो है परमानेंट आपके garden में बना रहेगा। दूसरा है हमारा अलवेरा plant. इस plant को भी आप आसानी से ग्रो कर सकते हैं। यदि एक cutting या आप किसी से नर्सरी से लेके आते हैं, छोटा सा बेबी plant आपको कम प्राइस में मिल जाएगा और बहुत ही आसानी से ये plant है ग्रो हो जाता है, परमानेंट आपके garden में रहता है। ये है बोट लिली। बोट लिली को भी लगाना काफ़ी आसान होता है। ये permanent plant होता है, कम केयर में चलने वाला plant होता है। इसके multiple plant बेबी plant अपने आप से निकलते रहते हैं। यदि एक बार इसको लेके आ गए तो आपके garden से ये कभी नहीं जाएगा। हज़ारों plant आपके बन जाते हैं। छोटी छोटी cutting है या डिवाइड करके भी आप इसको आसानी से लगा सकते हैं। ये देखिए, मैंने डिवाइड करके लगाया है और cutting से भी लगाया है, तो मेरे सभी जो plant है चले हुए हैं अच्छे से। तो आप इसको है आसानी से जो है plant को ग्रो कर सकते हैं। कम ही प्राइजों में आपको ये मिल जाता है, पचास से साठ रुपए के आसपास आपको ये plant मिल जाएगा। ये देखिए, मैंने बिल्कुल छोटे-छोटे plastic बोतलों में इसको लगाया हुआ है और बहुत सारे मैंने इससे plant बना दिए। एक ही cutting मेरी जो फ्रेंड है उसने मुझे दी थी और देखिए कितने सारे plant मेरे बन गए हैं। तो आप भी इस plant को ज़रूर ऐड करें अपने garden में। फिर है हमारा ये देखिए लकी plant. लकी plant को जेड प्लांट भी बोलते हैं और काफ़ी जो है ये लकी plant है जो शुभ माना जाता है घर में लगाना। मैंने एक plant है जो नर्सरी से ख़रीदा था हंड्रेड रुपीज़ में और देखिए मेरे पास बहुत सारे जो है जेड प्लांट का कलेक्शन हो चुका है और काफ़ी जो आसानी से इस प्लांट की कटिंग है लगाना बहुत ही आसान होता है और कम केयर में चलने वाला प्लांट होता है। धूप में यदि आप इस प्लांट को रखते हैं तो आपके प्लांट की ग्रोथ है काफ़ी अच्छे से होती है। छोटी छोटी कटिंग easily ग्रो हो जाती है और देखिए मेरे पास कितने सारे लकी प्लांट की जो मैंने कटिंग से ग्रो किए हैं, काफ़ी जो प्लांट बन चुके हैं। आप इसको यदि घना बनाना चाहते हैं तो इसकी जो छोटी ऊपर से आपको पिंचिंग करनी होती है तो आपका प्लांट है घना हो जाता है। ये देखिए मैंने छोटे छोटे जो प्लास्टिक का कबाड़ है उसी में मैंने इसकी छोटी छोटी कटिंग लगाई हुई है प्लास्टिक की बोतलों में। तो आप भी आसानी से इसको छोटे से छोटे कंटेनर में है जो ग्रो कर सकते हैं। बहुत ही कम केयर में चलने वाला प्लांट होता है और बहुत ही आसानी से ये प्लांट है आपका लग जाता है। और देखिए छोटे छोटे मैंने किस तरीके से कटिंग से इसको ग्रो किया है और आप ये देख सकते हैं मैंने जितनी भी छोटी छोटी कटिंग लगाई थी सभी मेरी कटिंग अच्छे से चल रही है और काफ़ी जो है खूबसूरत पत्तियाँ होती है इसकी, हमेशा हरी भरी इसकी पत्तियाँ रहती हैं। फिर आता है हमारा मनी प्लांट। मनी प्लांट को तो सभी पता है और सभी लगाना भी चाहते हैं क्योंकि इसको मनी के उससे आंका जाता है और मनी प्लांट को भी काफ़ी शुभ माना जाता है। बोलते हैं इसमें लक्ष्मी का वास होता है। तो इस प्लांट को भी आप आसानी से कटिंग से easily ग्रो कर सकते हैं। यदि आप नर्सरी से लेके आते हैं तो भी बहुत ही आसानी से आपको ये किसी भी नर्सरी में, छोटी या बड़ी नर्सरी में, सभी नर्सरियों में ये प्लांट आपको मिलता है क्योंकि इस प्लांट की जो डिमांड है बहुत ज़्यादा होती है। तो इसकी यदि आप नर्सरी से नहीं लाना चाहते, आप पैसे भी खर्च नहीं करना चाहते हैं तो किसी भी आप रिलेटिव्स के यहाँ से भी इस प्लांट की छोटी सी कटिंग यदि तोड़ के लाते हैं तो आप उसको है आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इस प्लांट को है जो आप पानी में भी ईजिली ग्रो कर सकते हैं। पानी में भी इस प्लांट की जो रूटें हैं काफ़ी आसानी से बन जाती हैं। आपको कुछ पत्तियां हटानी होती है तभी आपके प्लांट की रूटें बनती हैं। फिर आता है सिंगोनियम प्लांट। सिंगोनियम प्लांट को भी आसानी से आप लगा सकते हैं कटिंग से। ये देखिए मेरा कितना अच्छे से जो सिंगोनियम प्लांट है फैला हुआ है। मैं छोटी सी ही कटिंग लेके आई थी और मेरा जो प्लांट है काफ़ी जो घना और बड़ा हो चुका है और उससे मैंने बहुत सारे प्लांट बना लिए हैं। तो आप भी यदि एक कटिंग कहीं से लेके आते हैं तो भी आप इस प्लांट को है इजीली लगा सकते हैं। यदि नर्सरी से लाते हैं तो यदि एक बार आप इस प्लांट को लाते हैं तो आपके गार्डन से ये प्लांट है जो कभी नहीं जाएगा और परमानेंट आपके गार्डन में बना रहेगा। एरो टाइप के इसके पत्ते होते हैं, छोटे से छोटे कंटेनर में इजीली लग जाता है। इसकी मिट्टी वेल्डन आपको जो प्लांट है सभी की मिट्टी वेल्डन तैयार करनी है। ये देखिए सिंगोनियम और मेरा जो मनी प्लांट मैंने दोनों एक साथ छोटी छोटी कटिंग है जो लगाई थी। पानी के अंदर काफ़ी जो मेरी प्लांट की कटिंग अच्छे से लग रही है और इसमें जो रूटें हैं बन रही हैं। तो इस तरीके से भी आप प्लांट की कटिंग लगा सकते हैं। ये है मेरा डमकेन का प्लांट। काफ़ी जो खूबसूरत इसकी पत्तियाँ होती है और बहुत ही जो प्यारा इसकी पत्तियों का कलर और साइज होता है। और इसकी मिट्टी भी आपको वेल ड्रेन रखनी है और इंडोर प्लांट होता है, घर को डेकोरेशन करने के लिए भी इस प्लांट को लगाया जाता है। ऑफिस वगैरह में भी आपको ये प्लांट देखने को मिलेगा।
इस प्लांट को भी आप है कटिंग से easily लगा सकते हैं। यदि नर्सरी से लेके आते हैं हंड्रेड रुपीज़ के आसपास आपको ये बेबी प्लांट के तौर पे मिल जाएगा। मैं इसका छोटा सा ही बेबी प्लांट लेके आई थी और ये देखिए मैंने तीन चार प्लांट इसके बना लिए हैं। तो multiple नहीं होता ये, आपको इसको ऊपर से कट करना होता है जहाँ से आप पे निशान होते हैं इसमें, जैसे कि, और उसको कट करके आपको दूसरा जो है पोट में डालना है, लगाना है, तो आपके प्लांट में से बहुत सारे प्लांट आपके multiple हो जाएंगे। फिर आता है सॉन्ग ऑफ इंडिया प्लांट। ये भी काफ़ी काफ़ी खूबसूरत पत्तियों वाला प्लांट होता है। ये भी permanent plant होता है। जब मैंने gardening स्टार्ट की थी तब मैं छोटा सा बेबी प्लांट नर्सरी से लेके आई थी एटी रुपीज़ का। और ये देखिए काफ़ी जो मेरा प्लांट है बड़ा और घना हो चुका है। इसमें से मैंने दो प्लांट बनाए थे, वो मैंने अपनी पड़ोसन को दे दिए थे जो इनकी कटिंग लगाई थी। फिर है हमारा कैना लिली। कैना लिली भी यदि एक बार आपने जो है नर्सरी से ख़रीद लिया तो आपके garden से कभी नहीं जाता है। multiple होने वाला प्लांट है, काफ़ी खूबसूरत इसके जो फ्लावरिंग होती है तब काफ़ी खूबसूरत इसके गुच्छों के टाइप में जो फ्लावर होते हैं ऑरेंज और येलो कलर में। फिर है हमारा टर्टल वाइन। टर्टल वाइन भी जो है hanging basket के लिए भी काफ़ी खूबसूरत प्लांट है और इस प्लांट को बहुत ही आसानी से आप है छोटी सी कटिंग से भी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। एक छोटी सी कटिंग भी आप मिट्टी में डालते हैं तो आपकी जो कटिंग है जो आसानी से ग्रो हो जाती है। ये देखिए इस तरीके से मैं जो सभी जो वेस्ट मेरे garden से निकलता रहता है ऐसे टोकरियाँ टोकरियों में मैं इकट्ठा कर लेती हूँ और इसको मैं अपने कोई भी पोट को यदि मिट्टी भरने से पहले इसे डाल दूँगी, फिर इस पर ऊपर से मिट्टी डाल दूँगी तो ये अपने आप से डिकम्पोस्ट हो जाता है। फिर है हमारा ये एलिफेंट ईयर, यानी कि इसको अरबिक प्लांट भी बोलते हैं। ये प्लांट भी यदि एक बार आपके garden में आ जाता है तो आपके garden से कभी नहीं जाता है, multiple होता रहता है, अपने आप से बेबी प्लांट निकलते रहते हैं। ये भी मैं एक फ्री में ही लेके आई थी अपने भाई के यहाँ से, जो बुआ का लड़का है वहाँ से। ये छोटा सा ही प्लांट मैं लेके आई थी। सर्दियों में ये प्लांट है, इसकी पत्तियाँ सूख जाती है, फिर अपने आप से इस प्लांट में है दोबारा से जो है फ्रूटिंग शुरू हो जाती है और अपने आप से ये प्लांट है हरा भरा हो जाता है। तो ये भी आपके garden से कभी नहीं जाता है। फिर है हमारा purple heart. Purple heart plant भी काफ़ी खूबसूरत पत्तियों वाला प्लांट होता है, हार्डी प्लांट होता है और काफ़ी कम केयर में चलने वाला प्लांट होता है। यदि एक कटिंग भी आप कहीं पर लगाकर इसको छोड़ देते हैं, भूल जाते हैं, तो आपकी कटिंग है आसानी से एक हफ्ते के अंदर है ग्रो हो जाती है। इस प्लांट को मैं है छोटी सी कटिंग लेके आई थी और इसी से मैंने देखिए बहुत सारे जो है प्लांट बना लिए हैं और बहुत सारी मैंने कटिंग इसकी बांट भी दी है। तो आप भी इस तरीके के प्लांट जो मैं आपको बता रही हूँ इन्हें लेके आते हैं तो आपके garden से ये प्लांट है कभी नहीं जाते हैं। टर्टल वाइन भी मैं एक छोटी कटिंग लेके आई थी और टर्टल वाइन की भी मैं हमेशा निकालती भी रहती हूँ, सूखती रहती है इसकी टहनियाँ जब लंबी लंबी बड़ी बड़ी हो जाती है तब, और इसको जो है अलग से आप जो छोटी कटिंग लगाते हैं तो आपको इसको सेव कर भी सकते हैं। फिर है हमारा जो ये है स्नैक प्लांट। स्नैक प्लांट भी काफ़ी खूबसूरत प्लांट होता है, ट्वेंटी फोर ऑक्सीजन देने वाला प्लांट होता है। इस प्लांट को तो यदि आप gardening नहीं भी करते हैं तो भी अपने घर पर ज़रूर ऐड करें इस प्लांट को।
और कम ही प्राइस में आपको ये मिल जाता है। छोटी सी पत्ती से भी आप इसको ग्रो कर सकते हैं। ये दिख रहा होगा आपको, मैंने छोटे से पत्ते से ग्रो किया है। इसमें बेबी प्लांट जो है निकलने लग गए हैं, बन चुके हैं। तो इस प्लांट की जो है आपको बताऊं खासियत, ये ऑक्सीजन देता है तो आपके घर में बहुत ही जो अच्छा रहेगा। इस प्लांट को लगाना यदि आप गार्डनिंग नहीं भी करते हैं तो भी अपने रूम में या घर के अंदर इस प्लांट को तो आप ज़रूर ऐड करें। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा आपके garden में फैल जाता है। यदि एक कटिंग भी यदि आपने लगा दी गलती से या नर्सरी से लेके आ गए तो आपके garden से है ये कभी नहीं जाएगा। इतना जो प्लांट है जो फैलता है ये multiple होता रहता है, तो आप इसकी जो ग्रोथ है वो नहीं रोक पाएंगे। तो इस प्लांट को है जो ज़रूर ऐड करें अपने garden में। ये देखिए कितना सारा जो मेरा पोट है भर चुका है। इस प्लांट को मैं कहीं से लेके आई थी, एक ही जो बेबी प्लांट लेके आई थी और मेरे garden में देखिए कितना सारा फैल चुका है। फिर है ये रेन लिली। रेन लिली वैसे तो अब सीज़न जा चुका है क्योंकि इसमें फ्लावरिंग है अब नहीं होंगी, क्योंकि बारिश के सीज़न में ही रेन लिली में फ्लावरिंग होती है। बट ये प्लांट आपके garden में परमानेंट रहता है, हरा भरा, और आपके garden से कभी नहीं जाता है। फिर है हमारा क्रिसमस ट्री। क्रिसमस ट्री भी जो काफ़ी खूबसूरत पत्तियों वाला प्लांट होता है, हमेशा ग्रीनी रहता है और हरा भरा रहने वाला प्लांट है, परमानेंट आपके garden में रहता है। छोटा सा ही हंड्रेड रुपीज़ में मैं लेके आई थी और देखिए काफ़ी जो है साढ़े चार फीट तक इसकी जो है लंबाई हो चुकी है। और ये देखिए कितना बड़ा हो चुका मेरा प्लांट, एक पोट के अंदर ही है, बोतल के अंदर ही। फिर है हमारा अपराजिता की बेल है जो वाइन है, इसको भी यदि एक बार अपने garden में लगाते हैं, इस प्लांट को जो आप सीड से भी लगाते हैं तो आपके garden में आसानी से ग्रो हो जाता है। यदि एक बार ये वाइन आपके garden में चल जाती है तो आपके garden से कभी नहीं जाएंगी। इसमें बहुत सारे फूल आते हैं और इसमें बीज भी बनते रहते हैं, तो आपके garden में ये बीज अपने आप से झड़ के पड़ जाते हैं, तो आपके garden में और भी बहुत सारे बेबी प्लांट बन जाते हैं। तो इस प्लांट को भी अपने garden में ज़रूर ऐड करें। फिर है हमारा ये जो पत्थर चट्टा का प्लांट है ये, और इस प्लांट की भी मैं कटिंग ही लेके आई थी। अपने आप से multiple होने वाला प्लांट है और छोटी सी कटिंग से easily ग्रो हो जाता है। ये भी प्लास्टिक की बोतल में छोटे छोटे कंटेनरों में easily है ग्रो हो जाता है प्लांट है जो। और इस प्लांट को आप कटिंग से या नर्सरी से लेके आते हैं तो आपके garden से कभी नहीं जाता है, परमानेंट आपके garden में बना रहता है। फिर है हमारा टिकोमा की वाइन है जो ये भी बहुत ही जो काफ़ी खूबसूरत हार्डी प्लांट होता है। इस प्लांट को यदि एक बार अपने garden में लगवा लेते हैं, लेके आ जाते हैं नर्सरी से। मुझे ये माली ने दिया था डेढ़ सौ रुपये में और जो मेरी वाइन है काफ़ी फैल चुकी है। फिर है हमारा जो कोलियस का प्लांट, इसकी पत्तियों को देख के ही आपको लग रहा होगा कितना खूबसूरत प्लांट है। ये प्लांट भी आपके garden में यदि एक बार ऐड हो जाता है तो आपके garden से नहीं जाता है। हर छः महीने में यदि आपकी जो नीचे से टहनी सूखने लग जाए तो आप इसकी कटिंग है जल्द से जल्द लगा दे तो आपके garden में परमानेंट बना रहेगा। तो इस तरीके के जो भी प्लांट मैंने आपको बताए हैं काफ़ी खूबसूरत और हार्डी प्लांट होते हैं। यदि एक बार आप इनको लेके आ गए आपके garden से कभी नहीं जाएंगे, इतने ढीठ प्लांट होते हैं। तो वीडियो आपको कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना वीडियो को। यदि चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब कर लेना बेल आइकन के साथ, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे आने वाली वीडियो का। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।